नमस्कार मित्रों जै मातादी मित्रों आप शवी का हार्दिक स्वागत हैं मित्रों देनिक राश्च्रिफल की बात करनी जा रहे हैं 31 जुलाई दैनिक राश्य फल के बारे में गरह गोचर की इस्तिती के अनुशार कौन शे बड़ी परिवर्तन आज आपकी दैनिक जीवन में देखने को मिल शकती हैं। यहाँ जानकारी चंद राश्य पर आधारित आपको देनी जा रही हैं। मित्रों आज का दिन किस त्रहश्य प्लान करें ताकि दिन खाश बने। जानने के लिए वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। चलियो शुरुआत करती हैं पंचांग से। पंचांग की बात करें तो 31 जुलाई रवी बार का दिन रहेगा। और शुरावन महा की क्रिश्न पक्ष की अश्टमित तिधी रहेगी। सुभा पांच बज कर 40 मिनट तक। अस्विनी नक्षत्र रहेगा। साम चार बज कर 38 मिनट तक। इसके उपरांत भर्नी नक्षत्र आरंभ हो जाएगी। शुल योग रहेगा रात्री 9 बज कर 1 मिनट तक। इसके उपरांत गंड योग आरंभ हो जाएगी। सुरी रासी रहेगा कर्क रासी पर और चंद्र इस दिन मैस रासी से गोचर करेंगे। आज का अभellyत मूहृत का समय रहेगा दोपहर के बारह बसकर 7 मिनट कर सुरूब नए कारी की शुरुवाद बिलकुल कर शकती है। और राहुकाल का शमय रहेगा, सुभा के 9 बज कर 17 मिनट से, 10 बज कर 25 मिनट तक, यहाँ शमय निवेश करने से आपको बजना चाहिए, क्योंकि यहाँ शमय और सुब माना जाता है, चलिए, जानते हैं दैनिक राश्रिफल, धनु राश्रिवाले जातक, आज आपके विरोध मौका मिल शकता है, और वेवसाय में प्रगती होगी, आज आपको लाब हो शकता है, लेकिन मन में नकरात्मक भाव आनिशे, आपका ध्यान गलत दिसा में जा शकता है, उस पर आपको ध्यान रखना है, और नकरात्मक चीजों से आपको दूर रहना है, धनु राश्रिवाल आज के दिन अपने से बड़ों का कहना माने शुब फ़लों की आपको प्राप्ति होगी अगर आप नए कारी की आज शुरुवात कर रहे हैं तो बड़ों का आश्रिवात लेकर ही करें आपके लिए शुब रहेगा शाथ ही स्वास्ति आपका शमानी तोर पर अच्छा बना र धनुर अश्रिवालिद जातक वैसे तो दिन आज बढ़ियां हैं सुब फ़ल की प्राप्ति आज आज आपको होश रखता है लेकिन आज आज आप सोच समझ कर ही कोई कारी करें शाथ ही कारोबार में आर्थिक लाब और नौकरी में तरक्की की योग बन रहे हैं और किस्मत का लाब की भी संभाव ना वन रहे हैं शाथ ही कार्यों में आपकी शफलता मिलेगी अगर आप कोई कारी कर रहे हैं तो शफलता मिलनेकी योग नजर आ रहे हैं धनु राशिवालिजा तक जिससे शाररिक एवं मानचिक रूप से श्वस्त और प्रसन रहेंगे मित्रों और किसी यात्रा पर जाने का आयोजन हो शकता है और संतान की पढ़ाई निखाई की चिंता आपको शता शकती है और परिशानी में डाल शकता है शाथ ही स्वास्ति आपका अच्छा रहेगा